Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार सरकार शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती से संबंधित नई नियमावली जारी कर दी है। क्या है इस नियमावली में हम लोग समझते हैं। जो एक लंबा इंतज़ार था बिहार के नियोजित शिक्षकों का, वो अब समाप्त हो गया है। इन शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक का दर्जा दिया जाएगा और इसके लिए नियमावली तैयार हो गई है। इनको बिल्कुल अब राज्यकर्मी वाला वेतन और सारी सुविधाएं दी जाएंगी, लेकिन एक शर्त इसमें ये है कि इनको सक्षमता परीक्षा पास करना होगा। एक विभागीय परीक्षा कराई जाएगी जिसका नाम होगा सक्षमता परीक्षा। तीन अवसर दिया जाएगा। इन तीन अवसर में यदि आप इस एग्ज़ाम को पास कर लेते हैं तो आपका जो पद है वो विशिष्ट शिक्षक का हो जाएगा और जो लोग इन तीन प्रयासों में इस परीक्षा को पास नहीं कर पाते हैं उन्हें सेवा से हटा दिया जाएगा। बाकी और भी कुछ चीज़ें हैं, मैं आपको इम्पोर्टेंट सारी जानकारियाँ दे देता हूँ। जो मुख्य बात है इस नई नियमावली में आप देख सकते हैं, बिहार में जो नियोजित शिक्षक हैं ये राजकर्मी बन सकेंगे। ठीक है, इनका जो पद होगा वो बिल्कुल राजकर्मी के ही समकक्ष होगा। हालांकि इन्हें विशिष्ट शिक्षक कहा जाएगा और बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 का प्रारूप जारी कर दिया गया है और साफ कर दिया गया है कि बीपीएससी से बहाल होने वाले शिक्षकों की तरह नियोजित शिक्षकों को भी सुविधाएं एवं वेतनमान दिया जाएगा, लेकिन नियोजित शिक्षक विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार चयनित एजेंसी के माध्यम से नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा लेगी। परीक्षा पास करने के लिए तीन अवसर दिए जाएंगे, वही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और यदि तीन अवसर में आप ये एग्ज़ाम पास नहीं कर पाते हैं तो सेवा से हटा दिया जाएगा। तो नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी के बराबर का दर्जा तो मिल रहा है, लेकिन इन्हें परीक्षा पास करना होगा, एक एग्ज़ाम कराया जाएगा। हालांकि जो नियोजित शिक्षक हैं उनकी ये मांग है कि बिना किसी शर्त के, बिना किसी परीक्षा के इन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाए, लेकिन ऐसा अब कुछ नहीं होने वाला। नियमावली जारी हो गई है, जो कुछ होगा अब इसी नियमावली के आधार पर ही होगा। सैलरी भी इनकी अच्छी खासी होगी, वेतनमान चालीस हज़ार से ऊपर होगा प्रारंभिक शिक्षकों का। तो बिल्कुल जब आप देख रहे हैं बीपीएससी से भर्ती हो रही है, जो वेतनमान है, जो सैलरी है, सब कुछ वही होगा। लेकिन चूंकि ये नियोजित शिक्षक पहले थे और अब सक्षमता परीक्षा के जरिए ये परमानेंट हो रहे हैं, तो इनको इसी वजह से विशिष्ट शिक्षक का नाम दिया गया है। और इस पर अभी यदि आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो सात दिन का भी समय दिया गया है। देख सकते हैं कि बिहार ने विभागीय वेबसाइट पर नई नियमावली अपलोड कर दी है। सभी हितबद्ध किसी भी तरह का सुझाव विज्ञापन प्रकाशन की तिथि के एक सप्ताह के भीतर भेजना चाहते हैं तो माध्यमिक शिक्षा के ईमेल आईडी पर भेजा जा सकता है। तो ये कुछ जानकारी है जो बिहार से संबंधित शिक्षक भर्तियों से रिलेटेड है। और इसी के साथ साथ बीपीएससी की शिक्षक भर्ती को लेकर जो छात्र इंतजार कर रहे हैं रिजल्ट का, अभी कोई ऑफिशियल न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन खबरें हैं कि जल्द ही रिजल्ट आपका घोषित होगा। जैसे ही कोई अपडेट मिलती है सूचना दिया जाएगा। बने रहिएगा हमारे साथ। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहे। Thanks for watching.